studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
देश की सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मामला चल रहा है और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट को रिजर्व कर लिया हुआ है। जो मामला है, जो केस है, उसको सेवन जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, जिसको देश के खुद सीजीआई डी वाई चंद्रचूड़ साहब यहां पर हेड कर रहे हैं, जो कि इस पहलू के ऊपर जांच करने की कोशिश कर रही है कि जो देश में शेड्यूल कास्ट मौजूद है, जिनके पास 15% का एक रिजर्वेशन का पूल मौजूद है, उसमें हमें किसी प्रकार के सब कैटेगराइजेशन को, सब क्लासिफिकेशन को करने की जरूरत है या नहीं। ये सब कैटेगराइजेशन होता क्या है, पूरा कॉन्टेक्स्ट क्या है, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट क्या है, एक टोटल 360 एनालिसिस हम इस वीडियो में करने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम है उत्कर्ष सिंह और इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले हम, अ, कॉन्टेक्स्ट को समझते हैं। यहां पर एक स्टेट्स के द्वारा डिमांड रखी गई है कि 15% जो शेड्यूल्ड कास्ट के लिए एक आरक्षण है, जो रिजर्वेशन है, उसमें आने वाले सभी के सभी जो ग्रुप हैं, जो सारे के सारे सदस्य हैं, वो बराबर तौर पे मार्जिनलाइज नहीं है। यानी कि कुछ ऐसे हैं जिनके हालात, जिनकी परिस्थितियां, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन, डायमेंशंस दूसरों से बेहतर है। तो यानी कि जिनके थोड़े से कमजोर पहलू हैं, जो सोशियो इकोनॉमिकली शेड्यूल कास्ट के अंदर ही थोड़े से कमजोर हैं, उनको हमें थोड़ा एक्स्ट्रा एडवांटेज देना होगा या फिर प्रायोरिटाइज करना होगा, या फिर हम सोच सकते हैं कि जो थोड़े से बेनिफिटेड हो चुके हैं रिजर्वेशन की वजह से, उनको हम एक्सक्लूड भी करें। जैसा कि आपको बताया कि सेवन जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच इसको मामले को देख रही है, और क्यों देख रही है कि सेवन जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को क्यों इस मामले को देखना पड़ा, ये कोई बहुत बड़ा, अ, रॉकेट साइंस नहीं है। अगर अभी आप यहां पर हिस्टोरिकल डेवलपमेंट को देखोगे तो आप देखोगे दो वर्डिक्ट जो इसमें आ चुके हैं, वहां पर फाइव जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो थी वो उसके ऊपर अपना वर्डिक्ट रख चुकी थी। तो अब उसके ऊपर की कोई अदालत को ही स्टेप इन करना पड़ेगा अगर कोई एक डिफरिंग स्टैंड को यहां पर लेना है। यहां पर जो मेंबर्स हैं उनको भी आप अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि आगे चल करके कुछ जो जजेस हैं उनके स्टेटमेंट को भी हम पढ़ेंगे। जैसा कि बताया कि बेंच को हेड कर रहे हैं देश के सीजीआई साहब डी वाई चंद्रचूड़ साहब, इनके साथ साथ यहां पर आपको जस्टिस विक्रम नाथ भी देखने को मिल रहे हैं। एंड जस्ट सेकंड, मैं इसको हाईलाइट करते चलता हूं ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो, है ना। विक्रम नाथ साहब इसको हेड कर रहे हैं, सॉरी, अ, मेंबर हैं इसके, बी आर गवई साहब, Bela M Trivedi, Pankaj Mithal, Manoj Mishra and S C Sharma साहब, ये सारे के सारे लोग यहां पर इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के मेंबर के तौर पे हैं। स्टेट ने अपने आर्गुमेंट को यहां पर पेश किया हुआ है कि कुछ जो ऐसे शेड्यूल कास्ट के मेंबर हैं जो बहुत ही ज्यादा तौर पर क्या है, अंडर प्रेजेंटेड है, है ना। अगर दूसरे मेंबर्स की तुलना में आप देखो तो यहां पर अंडर प्रेजेंटेड है, और किसके तुलना में यहां पर बात हो रही है, कुछ डोमिनेंट शेड्यूल कास्ट के बारे में। अभी हम आगे चलकर एंथ्रोपोलॉजी का ये कॉन्सेप्ट है, social साइंसेज में हम पढ़ते हैं, एम एन श्रीनिवास साहब का इंपॉर्टेंट वर्क है जिसको आप डोमिनेंट कास्ट पढ़ते हो, इसके बारे में भी अभी हम बात करेंगे। ऑलराइट, कि कैस-, क्या ऐसा हो सकता है कि शेड्यूल कास्ट के अंदर आने वाले ही दो जो समुदाय है, दो जो पॉपुलेशन के मेंबर्स हैं या सदस्य हैं, उनकी जो कंडीशन है वो अलग-अलग हो सकती है। इसके ऊपर हम बात करेंगे, पर पहले सारे के सारे आर्ग्यूमेंट्स को सुन लेते हैं और हिस्टोरिकल डेवलपमेंट को देख लेते हैं, है ना। तो इस 15% SC quota के अंदर सब डिवीजन करने की मांग की गई है, प्रायोरिटी देने को कही गई है। अब डायरेक्टली इससे अफेक्ट कौन होगा, अलग-अलग राज्यों में डायनामिक्स अलग-अलग है, पर मैं आपको कुछ मुख्य लोग जिनकी डिमांड भी रही है, जो इस तरीके की एट्रोसिटी को फेस भी करते आए हैं और जो कंसर्न्ड स्टेक होल्डर इस पर्टिकुलर केस में, उनकी बात कर लेता हूं। वाल्मीकिज और मजहबीज, पूरी पूरी अभी आप हिस्ट्री पढ़ोगे तो वहां पर ये दो ग्रुप जो हैं वो सबसे अधिक आपको हाईलाइटेड देखने को मिलेंगे। तो शुरुआत है वो इन्हीं से होती है, वाल्मीकिज एंड जो मजहबी सिख्स हैं, कहां पर, पंजाब में। 1970 से सबसे पहला जब ये मामला एस्केलेट होता है तो उनका नाम आपको देखने को मिलेगा। माडिगा आंध्र प्रदेश के अंदर में अभी सेंट्रल ने एक पैनल को फॉर्म करके मीटिंग भी सेट की है, और जब ये जजमेंट जो केस है उस पर वर्डिक्ट जो है अपना स्टैंड जो है रिजर्व कर चुकी है सुप्रीम कोर्ट, उसके बीच में एक सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से एक पैनल को भेजा गया है माडिगा की कम्युनिटी से बात करने के लिए। पासवान के बारे में आपने सुना होगा, बिहार में, बिहार की राजनीति में भी एक बड़ा नाम है, है ना। रामविलास पासवान साहब थे। पासवान साहब का जो पूरा आप पॉलिटिकल कैरियर देखते हो, उनको एक मौसम वैज्ञानिक के तौर पे भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे चाहो तो बता दो। जाटव्स की जो पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश के अंदर में है, एंड लास्टली जो आपके अरुंधतियार्स हैं तमिलनाडु के राज्य, ये सारे यहाँ पर की स्टेक होल्डर्स हैं जो कि डायरेक्टली इस फैसले से जो भी वर्डिक्ट आता है उससे यहाँ पर अफेक्ट होंगे। आगे बढ़े, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट और हो क्या सकता है इसमें चेंजेस, जो भी जजमेंट आएगा सुप्रीम कोर्ट का उससे क्या बदलाव आएंगे, इन सबको जानने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज मैं दे देता हूं। वो न्यूज क्या है कि हमारे यहाँ पर studyiq के जो प्रोग्राम्स है वहां पर हर एक कोर्स के ऊपर रक्षाबंधन की सेल स्टार्ट हो चुकी है और हर एक कोर्स पे भारी यहाँ पर डिस्काउंट आपको मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर Anthropology Optional पढ़ाता हूँ आपको, तो जो ये ऑप्शनल ऑफ द डेकेड है, है ना, फैक्ट्री ऑफ टॉपर्स भी कहा जाता है, सबसे शॉर्ट है, स्टैटिक है, लेंथ वाइज ओवरलैपिंग होती है, यानी कि G S one, G S two, G S three, ethics, essay, हर एक पेपर से कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है ऑप्शनल जो कि ओवरलैपिंग इतनी दिखाता हो। और टॉपर्स कई सारे ऑप्शनल टॉप ट्वेंटी में एक रैंक ढूंढते हैं मुश्किल से, एंथ्रोपोलॉजी टॉप टेन में चार चार रैंक लेके आता है, वो भी पिछले तीन चार साल में दो बार ऐसा कर चुका है। हर साल आप देखते हो, लिस्ट को उठाते हो तो टॉपर्स एंथ्रोपोलॉजी के ही आपको देखने को मिलते हैं। तो इस बैच को अगर ज्वाइन करना है आपको थर्टीन ट्रिपल नाइन में इस वाले कोड को इस्तेमाल करके आप लग सकते हो। किस वाले कोड को? USLIVE या फिर USLIVE। जब आप परचेज करोगे किसी भी मीडियम से तो आप USLIVE के कोड को यहां पर कर सकते हो। USLIVE सिर्फ यहां पर ऑप्शनल पे नहीं, studyiq के हर एक कोर्स पे जो सेल चल रही है या फिर किसी भी टाइम मैक्सिमम डिस्काउंट को अवेल करना है तो आप यहां पर क्लेम कर सकते हो। थर्टीन ट्रिपल नाइन में सारी चीजें हैं, live class, recorded lectures plus जो आपके टेस्ट सीरीज हैं, एक दो नहीं, आठ सेक्शनल, चार फुल लेंथ, ठीक है। उसका इवेल्युएशन होगा, सही गलत क्या है, गलत क्या है, वो आपको बताया जाएगा। मॉडल आंसर्स भी आपको मिलेंगे और डिस्कशन भी यहाँ पर होगा पीवाईक्यूज के साथ साथ। पंद्रह फरवरी से हमारे बैचेस शुरू हैं और चौदह को ये सेल जो है आपकी खत्म हो जाएगी। तो इसी के बीच में आपको फैसला लेना है जल्दी से जल्दी। अभी सेल शुरू हो चुकी है, जब आप इस वीडियो को देख रहे हो आपको इंश्योर करना है कि आप एडमिशन को ले लो यहाँ पर। हाँ, अगर आपको पूरी तैयारी करनी है, है ना, सिर्फ ऑप्शनल छोड़िए, उसके पहले भी आपको काम करना है, है ना, बाकी जीएस का जो सब्जेक्ट है वहां पर भी देखना है। तो बाईस हजार चार सौ निन्यानवे में सेम कोड जो USLIVE का है, इसको इस रक्षाबंधन के सेल, सॉरी रक्षाबंधन तो दूर है अभी, बसंत पंचमी की सेल में आप इस्तेमाल करके एडमिशंस को पा सकते हो इतने प्राइस के अंदर में। सारी चीजें इंक्लूडेड है, कुछ भी माइनस नहीं है। ऑलराइट, और सिक्सटीन से इसके भी बैच शुरू हो रहे हैं। सो बहुत नेक टू नेक चीजें हैं और आपको जल्द से जल्द एडमिशन यहां पर लेना है। अब हम ऑप्शनल जीएस से पहले का जो आपका स्टैंड है, अगर आप चौबीस को यहां पर अटेम्प्ट करने जा रहे हो, टारगेट है आपका, प्रीलिम्स में गाइडेंस की आपको जरूरत होगी, तो बहुत ही पर्सनलाइज यहां पर एक कोर्स लेकर के आए जिसको हम सक्सेस इन प्रीलिम्स कहते हैं। ऑलराइट, आपकी सारी आशंकाओं को, क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, एनसीईआरटी कवर कर ली, ये बुक करे वो बुक करे, स्टैटिक कितना आएगा, करंट कितना आएगा, सारा सॉल्यूशन इसके अंदर में है। डीबीटी जो टेस्ट है सारी, है ना, फीचर के लिए आप देख लीजिए कोई दूसरे वीडियो को, almost everything is covered. Four four double nine में ये सेल के दौरान USLIVE का कोड लगाने पर मौजूद है। फोर्टीन को सेल खत्म हो रही है और सिक्सटीन को आपके यहाँ पर बैचेस स्टार्ट है। जब आप इस कोड को लगाते हो ना USLIVE को, तो आपको दो चीजें मिलती हैं। सिर्फ यहां पर डिस्काउंट नहीं मिल रहा है, पर्सनलाइज ऑप्शन की guidance through social media handles मिल जाता है, जो बाद में आपको मेंटोरशिप की काफी जरूरत पड़ती है। डिस्काउंट किस तरीके से आप मैक्सिमम अवेल, अवेल कर सकते हो, क्या कोई और ज्यादा डिस्काउंट पॉसिबल है, ये सब अगर आपको पता करना है तो उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर हेयर पे इंस्टाग्राम पे मुझे डायरेक्ट मैसेज कर दीजिए। एंथ्रोपोलॉजी रिकॉर्डेड बाय उत्कर्ष सिंह पे आपको मटेरियल भी कई सारे यूपीएससी के मिल जाते हैं, आप जोड़ सकते हो। अब बात करते हैं historical context of this particular case की, और इसके लिए हमें आज से लगभग पचास साल पीछे जाना पड़ेगा। उन्नीस सौ पचहत्तर में कांग्रेस के गवर्नमेंट है और यहां पर ज्ञानी जैल सिंह, जो बाद में जाकर देश के प्रेसिडेंट भी बने, उनकी यहां पर सरकार थी। और इनकी सरकार के समय एक जजमेंट आता है जो उन्नीस सौ पचहत्तर में क्या करता है, उस समय जो पच्चीस परसेंट का शेड्यूल कास्ट के लिए एक रिजर्वेशन मौजूद था उसको दो कैटेगरीज में बांट देता है। कैटेगरी वन, जहां पर जो वाल्मीकिज हैं, है ना, अभी आपको बताया वाल्मीकिज और जो मजहबी सिख हैं, इनको लगभग पचास परसेंट का, पचास परसेंट यानी कि टोटल नहीं, एब्सोल्यूट वे में नहीं, आउट ऑफ दिस twenty five percent पचास परसेंट यानी कि प्रायोरिटी किसको दी जा रही है, इन दो कम्युनिटीज को, मजहबी सिख्स को और वाल्मीकिज को दी जा रही है। और सेकंड जो कैटेगरी है उसमें बाकी सारे के सारे शेड्यूल कास्ट आ जाते हैं। तो इस पच्चीस परसेंट में से मेजर चंक दे दिया गया, यानी कि साढ़े बारह परसेंट का इन दो कम्युनिटीज के लिए, और बाकी के साढ़े बारह परसेंट में आपको all the others, जितने भी SC हैं वो यहां पर आते हुए देखने को मिलेंगे। अब आगे चल करके थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं। वो दिक्कतें कब शुरू होती हैं? जब 2004 में EV Chinnaiah versus state of Andhra Pradesh के केस के अंदर में जो सुप्रीम कोर्ट है देश की, है ना, ये स्ट्रक डाउन कर देती है Andhra Pradesh schedule caste rationalisation of reservation act 2000 को, और इसको मानती है कि ये बेसिकली क्यों स्ट्रक डाउन किया आंध्र प्रदेश के इस एक्ट को, मानती है कि बेसिकली ये वायलेटिव है of the right of equality जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में दिया हुआ है। यानी कि आप सब कैटेगराइजेशंस नहीं कर सकते हो, SC के अंदर में आप किसी को ज्यादा किसी को कम ऐसा आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि शेड्यूल कास्ट देश में जो मौजूद हैं वो अपने आप में एक होमोजीनियस ग्रुप है। होमोजीनियस कहने का क्या मतलब है? एक समान एक रूप है, उनके अंदर भेदभाव करने की कोई गुंजाइश नहीं है, वो सब एक जैसे हैं, यानी कि सबके सब सेम एट्रोसिटीज को फेस कर रहे हैं, सबकी प्रॉब्लम सेम है, सब दिक्कतों को फेस करते हुए हैं। तो ये जजमेंट 2004 का एक प्रेसिडेंट सेटअप कर देता है और इसके बाद सारा का सारा घटना चक्र शुरू हो जाता है। वापस से आप आगे आइए, लगभग 30 साल आगे आते हो, कांग्रेस की ही गवर्नमेंट है यहाँ पर। इस बार जो चीफ मिनिस्टर है स्टेट के कैप्टन अमरिंदर सिंह, है ना, आप देखते हो कि राजस्थान और जो पंजाब जैसे कुछ राज्य हैं इनके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर सरकारें कभी भी कंटिन्यू नहीं करती, है ना, रिपीट नहीं करती है, ऑल्टरनेटिव चलता रहता है। फॉर एग्जाम्पल अकाली दल और कांग्रेस के बीच में लंबे समय तक चलता रहा, अब वहां पर आप भी आ गई है। प्रेजेंटली जिस समय की हम बात कर रहे हैं, यानी कि 2006 में कैप्टन अमरिंदर सिंह साहब सिंह साहब की यहां पर सरकार थी और एक एक्ट को यहां पर यह पास करते हैं जिसमें पंजाब SC, जिसको आप क्या कहते हो, Punjab schedule caste and backward class reservation in services act 2006, और इसमें भी ये क्या करते हैं, प्रेफरेंस को देने की कोशिश करते हैं मजहबीज को और वाल्मीकिस को। अब इसके खिलाफ कई सारे लोगों को दिक्कत होगी तो जाहिर सी बात है वो भी कोर्ट में जाएंगे। 2010 में इस एक्ट को जो चमार महासभा है उसने चैलेंज किया हाई कोर्ट में जाकर के, और इसके सेक्शन 4-5 को यहां पर चैलेंज करते हुए कहती है कि जो 50% रिजर्वेशन दिया जा रहा है out of the total pool to the Valmikis and Mazhabi Sikh, इसको आपको हटाना होगा। डिवीजन बेंच जो होती है वो उसको हटा भी देती है, पर बाद में <clears throat> सेम चीज के ऊपर, सेम जो यहां पर एक्ट जो पास हुआ है इसको हाई कोर्ट भी अगेन 2010 के अंदर में भी हटाते हुए एक बार फिर से पंजाब सरकार को एक झटका देती है। तो पूरा आप देख रहे हो कि एक रिंग क्रोनोलॉजी चल रही है और एक सर्कस टाइप का माहौल है कि यहां पर एक्ट लाया जा रहा है, उसके खिलाफ किसी बेंच का वहां पर जजमेंट आ रहा है, फिर फिर किसी दूसरे तरीके से दूसरा एक्ट को वहां पर पास किया जा रहा है, फिर हाई कोर्ट फिर स्टेप इन कर रही है और उस एक्ट को हटा रही है। तो ये पूरा का पूरा रिंग क्रोनोलॉजी वहां पर बनती हुई आपको देखने को मिलती है। अब होता क्या है कि वाल्मीकिस जो थे, है ना, वाल्मीकिस की जो कम्युनिटी है वो इसके बाद एक पूरे राज्य भर में प्रोटेस्ट को चलाती है और उस प्रोटेस्ट में अगेन इस चीज को डिमांड करती है कि उनको ये प्रायोरिटी मिलनी चाहिए ड्यू टू their condition.
ऑलराइट, बाद में क्या होता है, आप थोड़े समय और आगे आ जाओ, लगभग एक दशक, सॉरी चार पांच साल हम और आगे आते हैं। 2014 में देश में नई सरकार बन रही है और उस समय जो सुप्रीम कोर्ट है वो देवेंद्र सिंह वर्सेस, यहां पर एस को भी लगाते हैं, है ना, Devendra Singh versus state of Punjab के केस में फाइव जज की जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होती है उसको यहां पर यह टास्क मिलता है कि वो देखे कि जो चिन्नैया साहब वर्सेस जो आंध्र प्रदेश का ये मामला था 2004 का, क्या इसमें अब हमें कोई रिकंसिडरेशन करने की जरूरत है, क्या इसमें कोई मूलभूत बदलाव करने का समय आ चुका है। इसको आप देखिए 2018 में भी एक अहम स्टेज आती है जब 2018 में जरनैल सिंह वर्सेस लक्ष्मी नारायण गुप्ता का ये जो केस है, इसमें सुप्रीम कोर्ट कहती है कि भाई जैसे ओबीसी के अंदर में आप creamy layer, non creamy layer को कैटेगराइज, सब कैटेगराइजेशन को रखते हो वहां पर, उसी तरीके से उसी लाइन पे एससीज में भी ये पैटर्न को रखा जा सकता है, रखा जाना चाहिए इनफैक्ट। अब रिकंसिडरेशन करने की बात जब यहां पर आती है तो दो हज़ार बा-, सॉरी, 2020 के अंदर में अगेन यहां पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है जिसको लीड कर रहे थे कौन, हेड कर रहे थे कौन, अरुण मिश्रा साहब। ऑलराइट, अरुण मिश्रा साहब कहते हैं कि जो 2004 का जो डिसीजन है इसमें अब हमें रिकंसिडरेशन की जरूरत हो जाती है। जो रूलिंग है अरुण मिश्रा साहब के अंदर में जो एक बेंच बैठी थी उसकी रूलिंग में यह साफ-साफ करार किया जाता है कि we can not, the court can not be silent spectator, हम मूक दर्शक बनकर के नहीं रह सकते, अपनी आंखें बंद करके ये जो वास्तविकता है इसको ठुकरा नहीं सकते हैं। कोर्ट की जो रूलिंग है वो इस बात से पूरी तरीके से डिसएग्री करती है कि जो शेड्यूल कास्ट होते हैं वो एक होमोजिनस ग्रुप है, यानी कि उनके अंदर कोई विविधता असमानताएं है ही नहीं, सबके सब समान है, सबके सब, अ, एक रूप से एक सिमिलर इकोनॉमिक कंडीशन को है, अ, वहां पर रखे हुए हैं, सबके सब वहां पर सेम दिक्कतों को फेस कर रहे हैं, कोई भी वहां पर बदलाव की गुंजाइश नहीं है। इस चीज को वहां पर डिसएग्री करती है जो 2020 की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होती है, और वो कहती है कि है भाई शेड्यूल कास्ट के अंदर भी अनइक्वल्स हैं, कुछ बेहतर कंडीशन में है, कुछ थोड़ी कम बेहतर कंडीशन में है। अब देवेंद्र सिंह की जो यहाँ पर आपको बेंच देखने को मिल रही है, अ, ये ऑलरेडी ये जो दो आप बेंच को देख रहे हो कितनी है, फाइव जज बेंच है, है ना। तो इसके डिसीजन को अगर आपको रिवर्ट करना है तो एक बड़ी बेंच पे आपको जाना पड़ेगा। इसीलिए इस समय आप देख रहे हो फिलहाल सेवन जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जिसको डीवाई चंद्रचूड़ साहब सीजीआई हेड कर रहे हैं, उसके अंदर में यहाँ पर मामला आया हुआ है। अब कोर्ट के अंदर में आर्गुमेंट क्या चल रहे हैं, है ना, क्या आर्गुमेंट यहां पर दिए गए। तो सबसे पहले तो जो एडवोकेट जनरल है पंजाब के, उन्होंने इस दलील को पेश किया कि भाई जो ईवी चिन्नैया वर्सेस आंध्र प्रदेश का मामला था 2004 का, उसमें एक बड़ी गलती की गई है। और वो बड़ी गलती क्या है, ये समझना कि स्टेट का कोई लेना देना नहीं है, स्टेट के पास कोई रोल ही नहीं है। प्रेसिडेंट की लिस्ट जो कि आर्टिकल 341 के अंदर में शेड्यूल कास्ट के अंदर में इंक्लूजन्स को दर्शाती है, उसमें स्टेट का कोई भी योगदान नहीं। ये समझना बिल्कुल ही गलती थी 2004 के जजमेंट के अंदर में। ये, ये भी यहाँ पर हाईलाइट करते हैं, इस चीज को सामने रखते हैं कि जो लैंग्वेज यूज हुई है आर्ट, सब आर्टिकल 4 ऑफ आर्टिकल 16 के अंदर में, उसको अगर आप ध्यान से देखो तो वहां पर इक्वालिटी नहीं एडिक्वेटली शब्द का इस्तेमाल किया गया है। यानी कि शेड्यूल कास्ट के अंदर जितने मेंबर आ रहे हैं जिनको आप रिजर्वेशन दे रहे हो, जरूरी नहीं है कि उन सबको इक्वली आप रिजर्वेशन प्रोवाइड करो, है ना। इंस्टेड उनको एडिक्वेटली, सहूलियत अनुसार, जरूरत अनुसार, सहूलियत नहीं जरूरत अनुसार आप क्या करो, रिजर्वेशन या फिर प्रमोशन जिस भी चीज का वहां पर प्रोवाइड कर सकते हो। अब देखते हैं ये जो एडवोकेट जनरल है पंजाब के गुरमिंदर सिंह, इनकी बात को हम किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन के पन्ने पे देख सकते हैं। तो आपके सामने यहां पर मैंने अटैच कर दिया है 16(4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, और इसको अगर आप पढ़ते हो, let's read it, read it together. Nothing in this article shall prevent the state from making any provision for the reservation of appointments or post in favor of any backward class of citizen which in the opinion of the state is not adequately represented in the services under the state. तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर एडिक्वेटली शब्द का इस्तेमाल है, इक्वली का इस्तेमाल, इस्तेमाल तो है नहीं, है ना। इवन सीजीआई चंद्रचूड़ साहब इस बात पे, इस फैक्ट पे एग्री करते हैं एडवोकेट जनरल साहब के साथ, है ना। दूसरे आर्गुमेंट यहां पर क्या दिए, जो एडिशनल एडवोकेट जनरल हैं शादान फरासत साहब, इन्होंने भी कहा कि जो रिसेंटली इंट्रोड्यूस आर्टिकल 342 ए है वो एम्पावर करता है स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को टू हैव अ से, है ना, to maintain the list of socially and economically backward classes, और जो कि डिफरेंट हो सकती है डेफिनेटली किससे, प्रेसिडेंट लिस्ट से। फॉर्मर एजीआई जो है के के वेणुगोपाल, एक रेयर यहां पर एंट्री अपनी लेते हैं। पहले के एजीआई साहब अटॉर्नी जनरल थे, वो भी इस केस में एंट्री लेते हैं और फेवर में यहां पर बात करते हैं सब कैटेगराइजेशन के। लेकिन जाने वाली बात क्या है कि एक जो पॉइंट काफी अहम पॉइंट है, सब कैटेगराइजेशन में कोई बहुत बड़ी गलती या गुनाह नहीं देखने को मिलता है। ये तो आपको, हमको, किसी भी लेमन को समझ में आता है कि अगर 10 लोग एक कैटेगरी के हैं और उन दसों के पास वहां पर रिजर्वेशन मौजूद है, दो उनमें से ऐसे हैं जो कि बहुत बेहतर स्टैंड पे हैं, है ना, उन्होंने अच्छी तरीके से जो रिजर्वेशन है एजुकेशन में, जॉब में, उसको फेच किया और उनकी कंडीशन इंप्रूव हो गई।
ऑलराइट, अब अगर वो चीज वहां पर कंटिन्यू होती है तो अगेन एक इनजस्टिस को जन्म दे सकती है। ये यहां पर केस की अपहोल्डिंग है बेसिकली, इसमें कोई बहुत बड़ा डिनाइल नहीं है। पर इशू कहां पर आ जाता है, दिक्कत कहां पे आती है या फिर प्रिकॉशन कहां पर रखना है, जिस बात को यहां पर डी वाई चंद्रचूड़ साहब हाईलाइट करते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि जो पॉपुलर पॉलिटिकल सेंटिमेंट्स हैं, है ना, वो अपने वोट बैंक के लिए इस तरीके की चीजों को करें कि हाँ आपकी कम्युनिटी को ज्यादा जरूरत है, है ना, और पॉलिटिकल फेवरेटिज्म के कारण उस कम्युनिटी को वहां पर ज्यादा रिजर्वेशन मिल गया, और दूसरा जो कि उन्हें लग रहा हो कि हमारा शायद वोट बैंक नहीं हो, उसको वहां पर एक थोड़ा सा बैक सीट पे जाने का जो सीन है वो देखना पड़ सकता है। तो ये हमें प्रिकॉशंस को लेकर के चलना है कि पॉलिटिकल फेवरेटिज्म या फिर जो पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से किसी एक समुदाय को ज्यादा तवज्जो देना, प्रायोरिटी देना, इंपॉर्टेंस देना, ये गेम वहां पर ना होने लगे इस जजमेंट के आने के बाद। फैसला क्या होगा इसका अभी भी हम और आप सभी वेट कर रहे हैं, पर एक चीज जिसका आपको वेट नहीं करना चाहिए वो है एडमिशंस का। सेल खत्म हो जाए उसके बाद आप एडमिशन लो, इसका कोई मतलब नहीं है। आप कुछ एक्स्ट्रा बुक्स को खरीद सकते हो जो आपके पैसे कुछ बचेंगे डिस्काउंट के तहत। थर्टीन ट्रिपल नाइन में ऑप्शन मौजूद है, आप यहाँ पर Anthropology Optional और along with that a lot of other options are also there. किसी भी एडमिशन को किसी भी कोर्स में जब आप एंट्री लेते हो, इंश्योर कीजिएगा कि आप कोड जो है USLIVE या फिर USLIVE का ही आप पर लगाएं। फर्दर क्या डेवलपमेंट होती है उसके ऊपर भी हम न्यू वीडियोस लेकर जरूर आएंगे। आप भी अपनी राय, आप क्या सोचते हो इस सब क्लासिफिकेशन और कैटेगराइजेशन के बारे में कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you, have a nice day.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।